एलो भाईयो मैं पुछ कर भाई हुंड़ाई वेन्यू लेके यार इतने यादा परिशान है ना अभी मैं कोई भी आपको ज्यादा इंट्रोडक्शन वगरा नहीं दे रहा है आपको सीधी पॉइंट में लेके चलता हूँ अभी भाई मैं और पापा आएते इदर होस्पीटल पर हाथ रसमें होस्पीटल है सरस्वती वीना तो इधर आयते भाई तोड़ी दवाई वगरा लेने जैसी भाई गाड़ी में आए ये वाई चालो उन्हें का नामी नहीं ले रही अभी देखो भाई चाबी गाड़ी के अ पर आप ऐसी बात नहीं कि इस अभी पिजली नहीं आ रही है सब कुछ आ रहा है फ्लीक रहा सब कर दो चली मीडर वाउला है लेकिन भी हुसमें लेकर सारी है पात है उन्सलीमा कि पता नहीं कुछालो नहीं हो सबकुछ संदर है की अब ये पता है देखो रिमोटने करते है तो फिर बंद हो जाती है, अब जैसे चालू तो होई नहीं रही थी, तो हमने सुचा कि भाई रिमोट से कर ले रहा है, रिमोट से ओकर अगर हो जाएगी तो ठीक है, तो रिमोट से भाई देखो चालू करी, अभी तीन वारी ब्लिंक करेगी सो चालू हो जाएगी, अभी दे वगेरा कुछ भी दवा होगे ना तुरंद बंद हो जाती है अभी देखना है यह देखो नीचे करा तुरंद बंद गाड़ी और कुछ नहीं दवाए पार वर्टन वगेरा अपने आप भी बंद हो रही है भाई देरे लाग तो पाबा पानी में चले गए अब भाई पापा ने एक एग्जेक्विटर को बलाया शूरूं से तो वो यह आके देखेगा भाई उसको लोकेशन वगेरा भेज दिये के यहां पर आजा भाई तु जल्दी से बताब क्या करा जाए तो वो अभी आ रहा है बागी कि बूनट वगेरा सब कुछ खूल कर देख लिए उसमें तार वगेरा सब कुछ सहीं और आप बुदी देखो वाई अंदर लाइट वगेरा सब कुछ आ रही है कि चलो तो भाई अभी मैं आपको दुबारा दिखवाता हूं जब वो बहाई आते हैं शोरूम से उनके बाद मैं आपको दिखवाता हूं कि क्या होता है अब भाई ऐसी वैठे हुए बाहर भी निकल नी सकते बार इसी हो रही है आप बूंदे वगरा देख सकते हो और सब कुछ करके देख लिया यूटूब पर भी देखा तो किसी ने भी ऐसा कुछ बताए नहीं रखा और नए वेरेंट की गाड़ी अभी किसी को पास है भी नहीं तो किसी को इतना पता भी नहीं है और सारे लोग यहीं कह रहे थे कि अगर ऐसे चालू ना हो तो रिमोट से बटन को दबा करो लेकिन पर ऐसी भी हो नहीं रही खूब ट्राय कर लिया कुछ भी नहीं हो रहा है अब ऐसी यह बैठे हुए उसका भाई आने का इंतजार करने जो शोरूम से बंदा आ रहा है फिर वह बताएगा क्या करना है अभी भाई बहुत देर हो चुकी है देड़ हुंडे के शोरूम की सर्वेस आतरस में इतनी आदा खराव है मतलब शोरूम पर फोन कर दिया कब का एक गंटा लगव होने को आ गया हो वहां से अभी तक कोई भी बंदा नहीं आया है मतलब कोई भी जीरो सपोर्ट रहता है अगर आपका कभी ऐसे होता है ना आपके साथ तो बिलकुल कोई भी नहीं आता तो अभी बाई ओनलाइन ही मैंने हुंड़ी का हेल्प लाइन नंबर निकालकर उसी पर कॉल किया है और अभी वो लोग कह रहेंगी रोड़ साइज स्टेट्स में आपके लिए एक टेक्नीशन बेशते हैं अगर गाड़ी ठीक नहीं होती तो टू करके फिर शोरूम पर ही ले जाएंगे सर्वेस एंटर हो वहां पर फिर चेक करेंगे तो देखते हैं भी क्या होता है पर इशू तो भाई रिजॉल नहीं हो रहा है भी मैं आपको दिखाओं तो कहां गया है विवर्ड इस तक की है चावी है कि यह क्या है कि वाई अभी आपके सामने ही देखो चालू हो गई अब दोवारा दवाए भाई सो इस अब बंद यार कुछ नहीं समझ में आ रहा है वीडियो वैसे कट तेसलिए हो जाए क्योंकि बीच में डिस्पले चल जाती है ना तो एंटर्ट आटो कनेक्ट हो जाता तो वीडियो बंद हो सब्सक्राइब करें आपको दखा रहा हूं जो भी यह रहा है आपके सामने है आप भाई पूरी गाड़ी में रिंची नहीं है इसे भाई अभी एडवाजर ने बताए कि आप बैटरी के मतलब भाई रटाकर रेंच वज़रा से और इसे थोड़ी देड़ तक मतलब आप रहें तो 5-10 मिनट तक उसके बाद में चालू करना पायर वगरा जोंट करके तो सकता हो जा क्योंकि टेक्निकल चीज़ है यार इन में ओन आफ करना चलता रहता है हेंग वगरा होती रहती है और बाकी कोई स्क्रिप्टेट वगरा वीडियो नहीं है अगर इतना ही होता तो मैं अकेला बना देता पाप अभी विलाता साथ में आप ऐसे मत समझना कि भाई व्यूस के लिए बना रहा है और ऐसे कुछ है बाई यह उन्ड़ी वाले पता है अपनी गाड़ी में दो रिंच भी नहीं देते हैं अब मैं विचारा दोस्त के साथ मैंने दोस्त को कॉल करा और उसके बाद मैं दोस्त के साथ आओं यहां तक भाई बहुत दूर था और रिंच वगरा अब लेने आया हूं देखने जाके कहीं बैटरी वागरा खुलने जरूरत पढ़ियाद में काई से खुलेगा अब यह तो घर के पास ता अपनी सिटी में था अब होते कहीं दूर तो हाइवे वागरा पर क्या ही करते हैं और सर्वेस वालों का यह आले भाई अभी तक भी आये नहीं है अब लोग दो वज़े अब हो बैटरी कोल लें है अब उसने असिस्टर ने यही कहा था कि भाई बैटरी कोल के रख दो 10-20 मिनट के लिए उसके बाद ट्राय कर लेना लेकिन अभी तग ही भाई उंडे की तरफ से कोई भी रेस्पॉंस नहीं है ऐसा भी नहीं है कि बहुत दूर चोरूम यहां से ऐसी कुछ होगा पांस से साथ किलो मीटर के करीब लेकिन फिर भी अभी तक कोई भी रेस्पॉंस नहीं है कोई नहीं है को पाई सबसे शोकिंग बात तो यह इतनी बड़ी गाड़ी दिया और यह भी नहीं इसमें दो रिंच भी टालके देदे बैटरी वहरा खोलने के दोड़ा बहुत तो इस वह इसे हो गया वरना कहीं दूर होते हाई वगरा पर कोई भी सारा नहीं था हुंड़ी गा तो भाई बूली जाओ अभी तक भी रेस्पॉंस नहीं है काफी भाई भाई यह भी सोचिंगे कि यार तुम उस तरीके से करो इस तरीके से करो तो भाई स सारी तरीके वैसे करके देख लिए इंज स्टार्ट स्टॉप तो कॉमन सा होता ही उसे तो हम दवाते ही तो उससे तो होई नहीं रही बागी चावी से भी चालू करने का उप्चन आता है लेकिन उससे चालू करके जैसे आप गाड़ी के अंदर बैटके हैंड़ डाउन करत कुछ भी दवाते हो तुरंत गाड़ी अपना बंद हो जाती है उसके लागा तो वाई किसी भी तरीके से होई नहीं रही है आप बाई बॉट टाइम से मतलब महिंद्रा वगरा की सुनते हो सर्विसिंग की टाटा की सुनते हो लेकिन आरा जुंडे की भी देख लो कुछ भ अब लोग काफी दिनों से सोच रहे थे हुंड़ाइव नियू का अब तो भाई आज देख लो किसमू से दिखानी पड़ रही है और वैसे चाह भी वगरा की गाड़ी होती ना तो भाई दक्का मारो तो सो इलाज होते हैं उसके तो लेकिन अब यह जो जितना ही सिस्टम इनका हाई सिस्टम आ रहा है ना यानि कि इंज स्टार्ट स्टॉप बटन वगरा वो काफी यादा हाई क्वालिटी दे रही है ना ह भी नहीं है कि भी एस फोर हो या फिर पुरानी हो बहुत ही आदा भी लिया यार शे महीने पहले हो बहुत दुख होता है यह जो भी रेस्पॉंस फिलाल तो है नहीं जो भी कर रहे हैं कंपनिया तो भाई जीरो सपोर्ट है साफ कह रहा हूं मैं तो कि मैं ऐसे यह नहीं कहे रहा कि भाई सारे पीसिस में किसी में कुछ धिक्क्त होती है और हमारी में वाली दिक्क्त हो कि इस सारी चीज़ बाई जितनी हाई टेक्नलोजी आ रहे है आज कल सम्में कोई ना कोई दिक्कत आई रही है बाई आप लोगे देखो बारेश हो के चली गई दोवारा सूरज निकल या और हम अभी तक यही के यही खड़े हैं बाई जो बाई सोचेंगे यार वीडियो स्क्रिप्टेट है या कुछ है ऐसा कुछ भी नहीं है यार स्क्रिप्टेट होड़ती मैं खुदी बना लेता वाई पापा की संग क्यू आता और आप देखो होस्पिटल का पर्चा अगरा यह रहा सारा कुछ भाई कोई भी मतलब स् फिर वाई क्या करें कैसा एक्सपिरेंस कुछ रहता जाब के साथ यह चीज़ा होती है अब भाई फैनली दस से पंद्रा मिनाट हो चुकी है बैटरी खोले हुए अब इसे दुवारा करते हैं और फिर देखते हैं क्या रिस्पॉंस है अब इस तो वाई मुझे लग नहीं रा कि कुछ होगा लेकिन देखते हैं हो गई हो गई हो गई हो गई फैनली यही लास्ता कि भाई बैटरी खोल के रख दो थोड़ी बहुत देर और अपना होया दिया आराम से और देर दो गंटे से परिशान हो रहे थे अब भाई फोन वववेरा करके बता देते हैं सोरूंबालों भाई मताना हो चुकी है मैं खुदी इलाज कर लिया तुम्हारे लाज जरूरत नहीं है अब हम तो भाई देशी शाहति हमें तो पता है कि कौन से सिच्वेशन में क्या करना होता है कौन सी बैटरी खोलने क्या कुछ करना होता है अब कोई हो कोई बाई ऐसा सीधा साधा बंदा कंपनी वरू से अब बटन से चालू हो चुकी है लेगन यह है कि सेफटी में रखनी पड़ी एक रिंच तो इसमें मतलब बाद में अगर कभी फिर से खराब ही होती है तो फिर से ऐसी करना पड़ेगा और बागी फैनली अब भाई सल्यूशन तो मिली चुका है तो भाई यही ती वीडियो और आपको भाई सब उमीद करूंगा मतलब आपको भी थोड़ी बहुत इल्फर्मेशन मिली होगी कि आप भाई नए स्लोट की मतलब फर्स लोट की गाड़ी ले दो तो भाई यह दिक्कत आ सकती है और आप उन्हें कैसे सही करोगे अब भाई यह बताना था आपको कि फर्स लोट की गाड़ी दिक्कत आप आती रहती है लेकिन आपके अगर वह यह दिक्कता आए तो आप ऐसे सही कर सकते कि अब पापा भी बात करके उन्हें मना कर रहें कि भाई आपना आपना उन्हें कर लिए अशाय और भी गर भाई चुके सई और आवा हैं हमारे हुंडवी के अंकल वह राचा चले हुए अब तो होई गई सई वाकी यही था वाई रेस्पोंस कि अब चलो भाई यह वह अपनी सई हो चुकी है और वही चलते हैं अब घर मैं स्कूटी से पहुंचता हूं पापा कार प्यार है इस अलिवाई चलो होतो गई है चालो मैं भी अपना स्कूटी से घर चलता हूं